हेलो एरिवन वेलकम टू माई चैनल तो आज मैं एक वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं जिसमें हम फेरनेस के लिए टाइटनिंग के लिए ब्राइटनेस के लिए और डार्क सरकल्स को रिमूव करने के लिए एक पैक बनाएंगे जो बहुत ही सिंपल है और बहुत ह है और बहुत ही फाइदेमंद है तो इसके लिए मैंने सबसे पहले रौ मिल्क लिया है दो टीवल स्पून के करीब है यह दो स्पून जो नॉर्मल है और यह हमारा राइस फ्लोर है इसमें हम जितना अच्छा फाइन पेस्ट बन जाएगा हमें चाहिए है उतनी रिक्वार् सब्सक्राइब शूब ऑसम नारियल तेल के डालेंगे तो इन सबी जैसे कि आप जानते है इन सभी चीजों में हमारी स्किन को बहुत ज्यादा निखारने की ब्रैटनेस फरमनेस देने की बहुत जादा इन में जो है क्वालिटी है इन सब को हम एड़ करते एक फाइन सा पे राइस फ्लॉर एड़ कर लूँगी और यह हमारा है मैदा यह हमने मैदा इसमें डाल लिया है अब इसको मिक्स करेंगे अच्छे से है अब हम इसमें मिक्स कर लिया है अब हम इसमें थोड़ी सी जो है डॉप्स डाल लेंगे दो त्री डॉप्स जो है इसमें नारियल का तेल एड़ करेंगे इससे हमारी जो स्कीन है ड्राइनी होगी और शाइन भी करेगी कि देखे हमारा फाइन सा पेस्ट जो है तेयार हो चुका है इसकी कंसिस्टेंसी देखे अच्छे ऐसी हो जाएगी और थोड़ा सा अगर हम इसको पांच मिनट के लिए रख देंगे तो यह और भी ज्यादा अच्छा हो जाएगा क्योंकि राइस जो है हमारे प्रॉपर जो जो है वाश कर लेंगे अच्छे से और फिर हम इसको ऐसे अपने फेस पर अपलाई कर लेंगे मैं हैंड पेस को अपलाई करके दिखाती हूं कि देखे अच्छे से इसको अपलाई करना है सारे फेस पर हमने इसको लगा लेना है वाश करके और थोड़ा सा हम इसको पांदस मिनट के लिए रखेंगे फेस पर इसको ड्राई नहीं करना है और पांच-दस मिनट के बाद हम इसको थोड़ा सा मसाज करते हुए हलके हैंड से हाथ से इसको वाश कर लेंगे आप देखे अपनी स्किन में जो डिफरेंस मिलेगा आपको देखने को बहुत ही कमाल का होगा बहुत ही अच्छी हमारे इंग्रीडियन्ट्स हैं इसको रूटीन में यूज कीजिए हफते में एक बार तो आप एक महीने बाद ही अपनी स्किन में देखे बहुत फरक आ जाएगा कम से कम हफते में एक बार तो यूज करना चाहिए जैसे हमने दस मिनट के बाद हम इसको इस तरह से रब कर लेंगे थोड़ा ड्राई हो जाएगा अलके हैंड से ऐसे इसको रब करते हुए हम जो एव फेस को हम अपनी वाश कर लेंगे यह मैं थोड़ी सी मसाज करके आपको दिखा रही हूँ सूखने के बाद जैसे ड्राई होता है थोड़ा सा तो आपनी ऐसे ही इसको करना है तो मैंने इसको वाश कर लिया है और यह देखे डिफरेंस हमारे हैंड का कितना डिफरेंस आ रहा है आप खुदी देख सकते हैं यह मैंने थोड़ी देर के लिए प्लाई किया था और जल्दी ही वाश कर लिया है आप इसको 10 मिनट तो जुरूर रखेगा स्किन पर उसके बाद आप इसको वाश कीजिए देखे कितना डिफरेंस है तो आप इस वीडियो को देखे जुरूर ट्राई कीजिए और अपने स्किन में डिफरेंस देखे अजय है है तो एक हम अतरी कीजिए और याह है हैम आप गा रसकिन झालाव स्किन उसके स्किनphen्गन एक जालाई कीजिए अल्रों